ENGLISH SPEAKING day 52 वस्तुएँ थिंग्स। यह बड़ी अच्छी तस्वीर है। This is a very fine या नाइस या ब्यूटीफुल पिक्चर। कृपया चेंज दीजिए। Please give change. तुमने मुझे अपना फ़ोटो नहीं दिखाया। You have not shown me your photograph. ज़रा यह सामान मेरे होटल में पहुंचा दीजिए। Please deliver the goods at my hotel. मुझे चश्मा बदलवाना है। I have to get my spectacles changed. मुझे एक और कंबल चाहिए। I need another blanket. मेरी घड़ी बनने बनने गई है। My watch has been sent for repairs. मुझे चावल, दाल और करी चाहिए। I want rice, pulses and curry. मैं एक दर्जन सिगार और दो दर्जन सिगरेट चाहता हूँ। I want one dozen cigars and two dozen cigarettes. मुझसे शीशा टूट गया। The mirror was broken by me. कुछ ठंडा लीजिए। Please have something cold. मैंने तुम्हारी किताब नहीं देखी। I haven't seen your book. Haven't मतलब हैव नॉट. यह बक्सा बड़ा भारी है। This box is very heavy. इन सब चीज़ों को ले आओ। ब्रिंग या गेट ऑल दीज थिंग्स. इन चीज़ों को बांध दो। पैक दीज थिंग्स या आर्टिकल्स। अपना बिस्तर बंदा उठा लीजिए। Please carry your hold all. वह अपना सब सामान लेकर घर से चला गया। He left his house with bag and baggage. सामान कम लेकर चलें। You should travel light. उसको सुंदर चीज़ों से बहुत लगाव है। He is fond of beautiful things. यह कपड़ा मजबूत लगता है। This cloth appears durable. बर्तनों को वापस शेल्फ पर रख दो। Put the utensils back on the shelf. आप अपने कमरे में हरा रंग करा दीजिए, करा लीजिए। Get your room painted green. क्या आपने अपने घर में सफ़ेदी करा ली? Have you got your house whitewashed? मुझे अपने फर्नीचर की मरम्मत करानी है। I have to get my furniture repaired. याद रखें, रिमेंबर।
ए, यह आम बहुत मीठा है। बी, एक टोकरी में पचास आम रखे हैं। इन वाक्यों से स्पष्ट होता जाता है कि पहले वाक्य में आम शब्द एक वचन संज्ञा है और दूसरे वाक्य में यही शब्द बिना परिवर्तन के बहुवचन संज्ञा है। हिंदी के आम आदि शब्दों की तरह अंग्रेजी में भी अनेक शब्द हैं जिनका एक वचन बहुवचन के समान होता है। देखिए, the hunter ran after the deer, शिकारी हिरन के पीछे दौड़ा। The deer are fine looking animals, हिरन देखने में बहुत सुंदर पशु है। में डियर का प्लूरल नंबर भी डियर ही है। इसी प्रकार इन शब्दों पर ध्यान दीजिए। शीप भेड़, चाइनीज चीनी, हेयर बाल, आ शीप एक भेड़, शीप कई भेड़ें, मैनी शीप के लिए भी शीप लगाएंगे। आ हेयर एक बाल, हेयर कई बाल, कई बाल के लिए भी सिर्फ हेयर लगाएंगे। डजन दर्जन, स्कोर कौड़ी, ग्रॉस ग्रुस, मतलब इसमें होते हैं एक सौ चवालीस वस्तुएं, हंड्रेड सौ, थाउजेंड्स हज़ार आदि संख्यावाचक शब्द अंग्रेजी में जब विशेषण के रूप में आते हैं तो वे एक वचन ही रहते हैं। जैसे two dozen eggs, five hundred rupees, three hundred soldiers. लेकिन जब क्रिया विशेषण के रूप में प्रयोग किए जाते हैं तब बहुवचन हो जाते हैं, जैसे dozens of eggs, hundreds of rupees आदि।